So Hello Guys, Once Again Welcome Back Our YouTube Channel Nursing Education So Guys, आजगे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF Staff Nurse Test Series 3 जो टू पार्ट है वो अपने यूटूब चैनल पे अपलोड कर चुके हैं प्रिवस वीडियो यह दिवो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के description box में उसका link देदूँगा वहाँ से वो first and second class के वीडियो देख सकते हैं अच्छे question है काफी और CRPF जो staff nurse sub inspector का exam होने वाला है 20 December 2020 को उसके लिए important साबित होने वाले हैं तो guys इसलिए आप इस वीडियो को like जरूर करें और चैनल पर यह दिया आप first बार widget करें तो चैनल को subscribe जरूर करें तो guys बिना time वस्ट कियो इस वीडियो को start करते हैं तो guys first questions रहेगा अपना Descent of the testes into the scrotum normal occur Testes है वो scrotum में normally कब आते हैं कब descent होते हैं तो आपका यह questions में 2019 में भी पूचा गया है important questions है सरल भले हो बट काफी important है तो इसमें आपके सामने आप उतर देने की कोशिस शरूर करें options A है just after birth options B after 7 month of life options C before the 5 month of life options D before birth तो आपका यहापर हम right answer की बात करेंगे तो options D है आपका right answer हो जाएगा before birth हलंकी before the 5 month of life यह भी होना चाहिए बट यह गलत है बिल्कुल क्योंकि exact हम answer की बात करेंगे तो before birth में भी आपका 7 to 9th month के बीच में आपका जो है टेस्टेस डिसेंट होता है खहां से होता है आपकी यह abdominal cavity होता है abdominal cavity से यहाँ पर टेस्टेस है जो स्क्रोटम में आते है इसकी जो टाइमिंग है वो 7 to 9th month तो इस प्रकार से यहाँ पिर आपका की कौशिस जरूर कीजिएगा comment box में आप comment जरूर करें तो हम right answer की बात करेंगी तो ओविल जो है आपका fertilization है वो manly और important सीज़े यह फैलोफिन ट्यूब में होता है और फैलोफिन ट्यूब में भी पूचे तो कहां पर होता है यह पूला में है होता है अब बात कर लेते हैं फैलोफिन ट्यूब के बारे में फैलोफिन ट्यूब है इसकी जो पार्ट है वो कितने होते हैं और इसकी लंबाई कितनी होती है फैलोफिन ट्यूब की जो है टैन सिंट्रिमेंटर इसकी लंबाई होती है और इसके जो है मैनली फ कि इंटर इस्टीशल पार्ट सेकेंड बहन जो आपका है इंटर इस्टीशिल के बाद में जो बाष्ट आता है उसको बोलते इस्तो मस कें ठीके नैक्स आपका रहेगा थार्ड नंबर कजो पर्ट रहेगा उसको बोलते हैंaround-ijn आ इन फंडी गूलम इस परकार से फेलोफीन ट्यूब के 4 पार्ट होते हैं और mostly जो है आपका फेलोफीन ट्यूब में एमपुला वार्ट में या फॉतलिजसन होता है और इसमें कुछन से कभी एक बार ये भी पूच लेते हैं कि जो फेलोफीन ट्यूब है उसमें एम्पुला पाट है उसमें जो है जो एक्टोफिक प्रेगनेंसी है उसके 55% होने के चांचेज है एक्टोफिक पाट एक्टोफिक जो प्रेगनेंसी होती है एम्पुला रिजन में 55% होने के चांचेज रहते हैं तो next question की और move करेंगे गाइज वीडियो को like जरूर करें गाइज like करते जाएं नेक्स क्यूशन साइन आप Ectopic Pregnancy include Ectopic pregnancy क्या होती है फर्स्ट नमबर ये बात कर लेते हैं Ectopic Pregnancy के बारे में Ectopic Pregnancy means uterus के अलावा जैसे फेलो फिंटुब है अब्डॉमेल केविटी है इसके यूट्रस के अलावा जो भी जो है फीटस का implantation होता है अनुदर यूट्रस के अलावा तो उस conditions को बोलेंगे हम ectopic pregnancy अब यहां पर पूशा है sign of ectopic pregnancy include sign के उनसा है इसमें ectopic pregnancy का तो penless vaginal bleeding यह तो नहीं है rebound tenderness यह भी नहीं है और boogie cat uterus यह भी नहीं है तो यहां पर ectopic pregnancy का sign है sharp abdominal pen यहां पर options भी आपका right answer हो जाता है next questions की और हम move करेंगे questions है EDD के बारे में what could be the expected date of delivery for the woman who got her last menstrual cycle 20th April 2018 यह questions है EDD expected date of delivery यहां पर EDD का आपका questions पूचा है EDD का तो काफी अच्चा questions है और mostly हर एक exam equations आही जाता है important है तो EDD हम कैसे निकालते हैं EDD के लिए आप एक नेगले rule है नेगले rule है उसके coding हम EDD यहां पर निकालेंगे अब इसमें date दे रही है 20 April 2018 तो 20 April के साथ आप क्या करेंगे 7 days ओडेंगे तो यहां पर कितने हो जाएंगे 27 April पलस आप इसमें one year एड़ कर देंगे माइनस थ्री मन तो इसमें आप 27 अपरेल के साथ 20 अपरेल के साथ साथ चोड़ेंगे 27 अपरेल 27 अपरेल पलस आपको एक साल इसमें 12 मन एड़ करना है जैसे 12 मन एड़ करेंगे तो आपका यहां पर हो जाएगा जो है 27 अपरेल 2019 उसमें से वापस थ्री मन माइनस करने हैं जैसे ही अपन 27 अपरेल में से थ्री मन माइनस करेंगे तो यहां पर अंसर आपका आजाएगा 27 जनवरी 2019 तो यह आपका एक्जेक्ट राइट अंसर होगा आप्शन्स ए नेक्स्स क्यों और मुव करते हैं थार्ड स्टेज कॉंप्लिकेशन ऑफ लेबर इस ओल एक्सप्ट थार्ड स्टेज की जो है कॉंप्लिकेशन्स है एक को सिवाए तो यहां पर प्लोंद्री एमबोलिज्म और प्स्ट्रक्ट लेबर प्पीएच रिटेंट प्लेसेंटा त ठीके गाइस नेक्स्स क्यों के और हम मौव करते हैं अब पल्सेटिंग अब्डोमिनल मास यूजिंग इंडिकेट विच आप्टा फॉल्विंग कंडीशन ऑप्ट्सेटिंग अब्डोमिन मास फिल हो रहा है तो किस कंडिशन्स को यहां पर इंडिकेट कर रहा है तो आप् है जब भी कुछन में pulsating abdominal mass आए तो mostly या किस conditions में देखा जाता है abdominal erotic aneurysm होता है उसमें क्या है when जो है ऐसी हो जाती है condition इस conditions में है जो pulsating mass आपको यहाँ पर फेल होगा तो यहाँ पर आपका right answer हो जाता है options a next questions anti-infective vitamins anti-infective vitamins कौन सी होती है options a vitamin options b vitamin b options c vitamin c और option d vitamin d तो आपका है options a यहाँ पर right answer हो जाता है anti-infective होती है और vitamin c है वो wound healing में आपका यहाँ पर काम आती है next questions calcium absorption is added by all of the following except calcium absorption ने कौन कौन साइता करते हैं सिवाए एक के तो यहाँ पर vitamin d vitamin c lactose and fat calcium absorption के लिए only vitamin d c और lactose है बाकी d option से वो यहाँ पर right answer रहने वाला है accept पूचा है तो यहाँ पर fat रहेगा तो यह यहाँ पर right answer हो जाता next questions की और move करते हैं identify the incorrect pair among the following इसमें से आपका है incorrect pair आपको choose करना है BCG यह TB के लिए और intra-dermal ID लगता है DPT pertussis subcutaneous और MMR rubela subcutaneous OPV polio oral यह सभी सही है और options आपका B है यहाँ पर wrong होता है तो इसलिए यहाँ पर गलत निक आपको सांटना है तो यहाँ पर आपका B answer right हो जाएगा DPT है वो subcutaneous नहीं लगके यह हमेशा आई एम लगता है ठीक है यहाँ पर राइट अंसर भी हो जाता है next questions important complication of mumps in post pivotal male जो post pivotal male है उसमें mumps का complication क्या हो सकता है mumps की वज़े से आपको यहाँ पर options आपका दे रखा है इस्टरलेटी क्रेप्टो केडिज्म डिक्रीज इन लिबीडो और डिक्रीज इन अंड्रोजन तो यहाँ पर हम राइट अंसर की बात करेंगे तो options आ इस्टरलेटी आ सकते हैं में मैनली और कािटीज में और काइटेज और फीमिल में अ और राइट इस इन प्रमिशन और बा ओर वी और और का न्यूंत that CTR सकते हैं तो आपका यहां पर राइट एंसर हो जाएगा 90 परसेंटेज है जो पोलियो के पैसेंट में अस्यम्टोमेटिक होते हैं ठीके गाइज हम नेक्स्ट क्यूशन की और मुव करते हैं वेरींचेला वैक्सीन जो है प्रोवाइड प्रोटेक्शन अगन्स्ट वेरींचेला जो वैक्सीन हैं एंसेफिलाइटेस यहां पर राइट एंसर आपका रहेगा औरा सिट जकन फासेंटोमाचन देंग्स टोई नेक्स्स機 versão के और मुव करते है Untreated Strabismus Can Lead To अब बात कर लेते हैं Strabismus क्या होता है हमारी जो आई है नॉर्मली आई का जो है एंगल होता है वो एकदम किलियर होता है सामने की और होता है बट इसमें एंगल है वो आई का इधर जैसे इधर पैसेंट देखना चाहता है तो उसकी आई है वो इसका आई बोल है इधर की और होगा तो वो आई का जो एलिंगमेंट है वो इसमें साही नहीं होता है इसलिए इसको बोलते हैं Strabismus और इसकी जो है इसको ट्रेट नहीं करेंगे तो क्या कंडिसन्स हो सकती है Options A, Cataract Options B, Glucoma Options C, Ambilopa Options D है आपका Loss of Vision in the Affected Eye तो यहाँ पे आप ट्रेट नहीं करेंगे तो Loss of Vision in the Affected Eye में आपका जो है वीजन है वो Loss हो सकता है यह answer आपका यहाँ पे Right हो जाता है Next questions Kremers Rule used for Kremers Rule है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है तो आपका Options A, Zondis Options B, Necrotizing Enterocolitis Next Burns और Options D, Spice तो यहाँ पे राइट हो रहेगा आपका Options A, Zondis Zondis के लिए हम यूज़ करते हैं Next questions Drug used in treatment of Neonatal Zondis Neonatal Zondis के लिए आप कोन सी ड्रग है वो यूज़ करते हैं Options A, Phenobarbiton Options B, Calcium Gluconate Options C, Beta Methasone Options D, Dizepam तो यहाँ पे राइट एंसर आपका रहने वाला है Option A, आपके राइट एंसर हो जाएगा Phenobarbiton Phenobarbiton यूज़ करते हैं जो कि लिवर में जाकर काम करती है वहाँ पे आपको Unconjugate जो Bilirubin हैं उसको Conjugate में Changes करती हैं तो यहाँ पे आपका Phenobarbiton यहाँ पे राइट एंसर हो जाएगा जैसे Unconjugate Bilirubin में परिवर्तन हो जाएगा तो यहाँ पे Bilirubin हैं कि जो मात्रा कम हो जाएगा और Neonatal Journalist से क्लाइंट जो बच्चा है आपका ठीक हो जाएगा तो यह आज की Questions इस वीडियो में हमने बताई टेस्ट सीरीज की थर्ड क्लास थी जो फ्रीवर्स टू क्लास है वो हमने अपलोड कर दी है यूटूब चैनल पर तो आप चैनल पर विजिट करके भी देख सकते हैं और इसकी और प्लेलिस्ट हमने एक त्यार की है जैसे CRPB की